हेलो बच्चों, स्वागत है आपका। आज हम लोग अपने काव्य खंड का अंतिम चैप्टर को भी समझेंगे। तो उससे पहले आपके लिए बड़ा अनाउंसमेंट, इस चैप्टर के बाद हम लोग एक नई सीरीज को लेकर आ रहे हैं जिसमें आपके जितने भी डाउट रहते हैं कि एग्ज़ाम में कैसे अच्छा मार्क्स लाएं, कैसे आंसर राइटिंग करें, कैसे अपने उत्तर को इतना बेहतर बनाएं, इतना प्रभावशाली बनाएं कि एग्ज़ाम में हमें टीचर मार्क्स देकर ही रहे, इन सब प्रॉब्लम्स को, इन सब स्ट्रैटेजीज को हम लोग डिटेल में अपने नए सीरीज में समझेंगे। तो उससे पहले हम लोग इस चैप्टर को ध्यान से पढ़ते हैं। तो इसका चैप्टर में के लेखक कौन है? रेनर मारिया रिल्के इस चैप्टर के लेखक है। तो सबसे पहले उनके जीवन से कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो एग्जाम में सीधे आते हैं उसको देख लेते हैं, फिर हम लोग चैप्टर पर आ जाएंगे। तो रेनर मारिया रिल्के का जन्म कब हुआ था? तो 4 दिसंबर 1875 में। कहाँ पर? तो प्रयाग ऑस्ट्रिया में, जो कि अब जर्मनी हो चुका है, वहाँ पर इनका जन्म हुआ था। उनके पिता का नाम था जोसेफ रिल्के और माता का नाम सोफिया। तो जन्म हुआ 4 दिसंबर 1875 में, पिता का नाम जोसेफ रिल्के, माता का नाम सोफिया। फिर उनकी स्टार्टिंग से ही, शुरुआत से ही कला और साहित्य में काफ़ी गहरी रुचि थी। उनका इंटरेस्ट कला और साहित्य में काफ़ी ज़्यादा था। फिर क्या पूछा जाता है हमसे एग्ज़ाम में, उनकी कुछ रचनाएं, उनके कुछ उपन्यास से क्वेश्चंस बनते हैं। जैसा उनका एक उपन्यास है the notebook of Malte Laurids Brigge और टेल्स ऑफ अलाइमटी, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आप इसे कम से कम याद कर कर जाओ। ये क्वेश्चन एग्जाम में आने की संभावना बहुत ज़्यादा रहती है। और इस चैप्टर से आखिरी जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है उनकी जीवनी से, वो ये है कि उसका जो उनकी कविता तो जर्मन भाषा में, तो उसका हिंदी में भाषांतरण किसने किया? तो धर्मवीर भारती ने उस कविता को हिंदी में ट्रांसलेट किया, यानी कि हिंदी में कन्वर्ट किया। तो ये था कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। अब हम लोग चलते हैं फाइनली अपने चैप्टर की ओर। तो चैप्टर का नाम है मेरे बिना तुम प्रभु। ये जो चैप्टर है वो काफ़ी डीप अंडरस्टैंडिंग वाली है, इसलिए काफ़ी ध्यान से इस चैप्टर को समझेगा, नहीं तो उसका गलत मीनिंग निकल जाएगा। क्या बोला जा रहा है? जब मेरा अस्तित्व न रहेगा प्रभु, तब तुम क्या करोगे? जब मैं तुम्हारा जलपात्र टूट कर बिखर जाऊंगा, जब मैं तुम्हारी मदिरा सूख जाऊंगा या स्वादहीन हो जाऊंगा। कहने का मतलब है कि जब मैं ही नहीं रहूंगा, मतलब अगर भक्त ही नहीं रहे तो क्या भगवान का कोई अस्तित्व रहेगा? बिना भक्त के भगवान का तो कोई अस्तित्व हो ही नहीं सकता है, क्योंकि भगवान को पूजने वाला कौन है? भक्त। जिस दिन भक्त खत्म हो जाए उस दिन भगवान का अस्तित्व ही खत्म हो जाएगा। यही कवि कहना चाह रहे हैं कि जब मेरा अस्तित्व नहीं रहेगा प्रभु, तब तुम क्या करोगे? तब तुम क्या करोगे? जब मैं तुम्हारा जलपात्र टूटकर बिखर जाऊंगा, जब मैं तुम्हारी मदिरा सूख जाऊंगा या स्वादहीन हो जाऊंगा, तब तुम क्या करोगे? सिंपल सा बात है, आप ध्यान दिमाग लगाइए। हम लोग क्या बोलते हैं, भगत के वश में है भगवान, यानी कि जब तक भक्त है, जब तक पूजा करने वाला है, तब तक ही भगवान है। जिस दिन वो पूजा करने वाला व्यक्ति समाप्त हो गया, उस दिन भगवान का अस्तित्व भी, भी समाप्त हो जाएगा। ठीक है, इसे आप ध्यान समझिए, यही चैप्टर में कवि कहना चाह रहे हैं। फिर क्या कह रहे हैं, मैं तुम्हारा वेश हूँ, तुम्हारी वृत्ति हूँ, मुझे खोकर तुम अपना अर्थ खो बैठोगे। यहाँ पर वृत्ति का मतलब होता है आधार। जिस प्रकार एक मकान कहाँ टिका होता है, जमीन पर। अगर जमीन नहीं रहे तो क्या मकान खड़ा रहेगा? बिल्कुल नहीं। उसी प्रकार अगर भक्त ही नहीं रहे, अगर मैं ही नहीं रहा, दुनिया में कोई भक्त नहीं रहे, इंसान नहीं रहे, तो क्या भगवान का कोई अस्तित्व बचेगा? बिल्कुल नहीं। जिस दिन अंतिम मनुष्य इस धरती से लुप्त हो जाएगा, उस दिन भगवान नाम की चीज़ भी इस धरती से चली जाएगी। आप किसी भी धर्म से हो, इससे वो ऐसा कुछ मत लीजिएगा, बस कवि क्या कहना चाह रहे हैं उसको समझिएगा कि कवि कहना ये चाह रहे हैं कि भगवान से ही, सॉरी, भक्त से ही भगवान का अस्तित्व है। जिस दिन भक्त खत्म, उस दिन भगवान का भी अस्तित्व खत्म हो जाएगा, ये कवि कहना चाह रहे हैं। मेरे बिना तुम गृहहीन निर्वासित होगे, स्वागत विहीन, मैं तुम्हारी पादुका हूँ, मेरे बिना तुम्हारे चरणों में छाले पड़ जाएंगे, वे भटकेंगे लहू लुहान। ध्यान से सुनेगा यहाँ पर, मेरे बिना तुम गृहहीन निर्वासित होगे, स्वागत विहीन, यानी कि हम लोग उनका जो पूजा पाठ कहाँ करते हैं, घर में करते हैं या फिर मंदिर में करते हैं, ठीक। अगर वही स्थान उनका हट हटा दिया जाए, मतलब अगर कोई पूजा पाठ करने वाला ही नहीं रहे तो वो तो बिल्कुल गृहहीन हो जाएंगे, मतलब उनका तो कोई घर ही नहीं बचेगा, उनका कोई स्वागत करने वाला ही नहीं रहेगा। मैं तुम्हारी पादुका हूँ, मेरे बिना तुम्हारे चरणों में छाले पड़ जाएंगे, वे भटकेंगे लहू लुहान। यानी कि हम लोग जिस प्रकार भगवान को फूलों पर रखते हैं कि उन्हें कोई चोट न लग जाए, अगर हम ही लोग न रहे तो भगवान को कौन रखेगा? उनकी पादुका तो हम लोग ही हैं, हम लोगों के कारण ही भगवान का अस्तित्व है, ये कवि कहना चाह रहे हैं।
तुम्हारा शानदार लबादा गिर जाएगा, तुम्हारी कृपा दृष्टि जो कभी मेरे कपोलों की नर्म शैया पर विश्राम करती थी, निराश होकर वह सुख खोजेगी जब जो मैं उसे देता था। यानी कि तुम्हारा शानदार लबादा गिर जाएगा। हम ही लोग ना भगवान को वस्त्र अर्पण करते हैं, पुष्प अर्पण करते हैं, अगर हम ही लोग नहीं रहे तो भगवान का लबादा गिर जाएगा। सिंपल सा लॉजिक है, कवि ये कहना चाह रहे हैं कि अगर भक्त नहीं रहा तो भगवान का कोई अस्तित्व भी नहीं रहेगा। जब तक भक्त है पूजा करने वाला तब तक ही भगवान का अस्तित्व है, ये कवि कहना चाह रहे हैं। तुम्हारी कृपा दृष्टि जो कभी मेरे कपोलों की नर्म शैया पर विश्राम करती थी, निराश होकर वह सुख खोजेगी जो मैं उसे देता था। यानी कि मैं जो तुम्हें पलकों पर अपनी बैठा कर रखता था, जिस दिन मेरी कृपा दृष्टि खत्म हो गई उस दिन तुम्हारा क्या होगा, ये कवि कहना चाह रहे हैं। दूर की चट्टानों की ठंडी गोद में सूर्यास्त के रंगों में घुलने का सुख, प्रभु प्रभु मुझे आशंका होती है मेरे बिना तुम क्या करोगे। यानी कि चट्टान की ठंडी गोद में, सिंपल सा बात, हम लोग पत्थर को भी भगवान मानते हैं, हर एक चीज़ में भगवान की कल्पना करते हैं। अगर हम लोग नहीं रहेंगे तो फिर भगवान का क्या होगा, मेरे बिना तुम प्रभु क्या करोगे। ये कवि कहना चाह रहे हैं कि जब हमारा ही अस्तित्व नहीं रहेगा तब तुम उस समय क्या करोगे, ये कवि कहना चाह रहे हैं। तो इस पूरे पाठ का ये भावार्थ था। तो ये पाठ और सीरीज हमारे इसी चैप्टर के साथ ख़त्म होती है। मिलते हैं अगले सीरीज में, जहां हम लोग स्टूडेंट की सारे प्रॉब्लम्स पर बात करेंगे, क्या हमारी स्ट्रैटेजी होना चाहिए ताकि हमें एग्ज़ाम में अच्छे मार्क्स आ जाएं, तो उस पर हम लोग आराम से बहुत डिटेल में बात करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक पढ़ाई करते रहें। All the very best.